ओपी राजभर, सुहेल देव भारतीय समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। अक्सर ही वो अपने बयानों को लेकर सुर्खियाँ बटोरते ही रहते हैं। फ़िलहाल वायरल हो रहे वीडियो में ओम प्रकाश राजभर ये कहते हुए सुने जा रहे हैं कि लोकसभा चुनाव के बाद पूर्वांचल राज्य बनाया जाएगा। पूर्वांचल राज्य बन जाने के बाद लोगों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं होगी। बातों बातों में उन्होंने ये भी इशारा कर दिया कि यदि वे सीएम बन जाएँगे तो जिस ज़िले में उनका कार्यक्रम होगा, उसे ज़िले में सरकारी अधिकारी और कर्मचारी भी मौजूद रहेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि अधिकारियों, कर्मचारियों की मौजूदगी में ज़िले में तत्काल सरकारी सुविधाओं का लाभ गरीब और वंचित लोगों को दिलवाया जाएगा। इसके अलावा सरकारी सुविधाओं के लिए लोगों को परेशान नहीं होना पड़ेगा। बताया जा रहा है कि रविवार को ओम प्रकाश राजभर बलिया में थे। बलिया ज़िले के चेतन किशोर के मैदान में रविवार को सुबह सपा की ओर से शोषित वंचित जागरण महारैली का आयोजन किया गया। इस रैली में ओम प्रकाश राजभर ने यह बयान दिया था। इस रैली में मौजूद भीड़ को संबोधित करते हुए ओपी राजभर ने भारतीय जनता पार्टी के सलेमपुर के प्रत्याशी को भी आड़े हाथों ले लिया। ओम प्रकाश राजभर ने मंच से ही भाजपा प्रत्याशी का विरोध कर दिया। इसके अलावा अपने एक नेता की सराहना भी की। ओम प्रकाश राजभर ने लखनऊ के कारोबारी राजेश दयाल का नाम लेते हुए कहा कि राजेश दयाल जैसे नेता गरीबों के बीच घूम घूम कर मदद करते हैं, चाहे चिकित्सा का सवाल हो चाहे इलाज का। गरीब और वंचित लोगों के इलाज में राजेश दयाल ने लाखों रुपए खर्च किए। साथ ही उन्होंने बीजेपी प्रत्याशी पर जमकर निशाना साधा और मदद न करने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि सत्ता में रहकर कुछ करने की हिम्मत नहीं होती। ये भी कहा जा रहा है कि रविवार को बलिया में ओम प्रकाश राजभर के बागी तेवर देखने को मिले और उसके बाद अब उन्हें तत्काल योगी सरकार में मंत्रिमंडल में शामिल किया जा रहा है। इसी के साथ उन्होंने कहीं ना कहीं गाए बगाए अपनी सीएम बनने की इच्छा भी जता दी। उन्होंने साफ़ कहा कि पूर्वांचल बना तो सीएम वही होंगे और किसी को कोई परेशानी नहीं होगी। अब ये तो वक्त ही बताएगा कि राजभर साहब का ये ख्वाब यकीन में बदलता है या नहीं, या फिर मुंगेरी लाल के हसीन सपने बनकर रह जाएगा। Bureau report, hashtag Bharat.